दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। Ventilator kya hota hai और इसे क्यों लगाया जाता है, यह क्वेश्चन हर उस इंसान के दिमाग में आता है जिसका कोई रिलेटिव ventilator पर चला जाता है। Ventilator सुनकर लोगों को लगता है कि यह बहुत ही खराब स्थिति है और अब मरीज के बचने की कोई संभावना नहीं है, लेकिन यह पूरा सच नहीं है। तो चलिए आज आपको ventilator से जुड़ी सारी जानकारी देते हैं और बताते हैं कि क्या होता है ventilator और क्या ventilator पर जाने के बाद मरीज के बचने की कोई संभावना होती है। दोस्तों, इसके लिए हमें सबसे पहले समझना होगा कि हमारे फेफड़े यानी लंग्स काम कैसे करते हैं। हमारे फेफड़ों का काम होता है शरीर में अनइंटरप्टेड ऑक्सीजन की सप्लाई करना। बिना ऑक्सीजन के हमारे शरीर का कोई भी ऑर्गन काम नहीं कर पाएंगे। जब बीमारी या किसी अन्य कारणवश हम पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं ले पाते तो हमारे शरीर में ऑक्सीजन का लेवल गिरने लगता है और इसके कारण हमारे शरीर के ऑर्गन डैमेज होना शुरू हो जाते हैं। इस कंडीशन में डॉक्टर मरीज को ऑक्सीजन के सपोर्ट पर रख देता है ताकि शरीर में ऑक्सीजन की कमी ना होने पाए। यह एक बहुत ही साधारण सी मेडिकल प्रोसेस है। जैसे ही पेशेंट खुद स्वस्थ होने लगता है या ऑक्सीजन लेवल नॉर्मल होने लगता है तो डॉक्टर ऑक्सीजन सपोर्ट को हटा देता है। इस कंडीशन तक हमारे फेफड़े खुद से काम कर रहे होते हैं, बस किसी कारणवश वो ऑक्सीजन की पूर्ति नहीं कर पाते। लेकिन ventilator तब लगाया जाता है जब मरीज खुद सांस नहीं ले पाता और उसके फेफड़े काम नहीं कर पा रहे होते। Ventilator का काम होता है मरीज को ऑक्सीजन देना और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालना। Ventilator पर अगर किसी मरीज को रखा जाता है तो इसका मतलब है कि उसकी स्थिति नाजुक है, उसके शरीर के कुछ सिस्टम काम नहीं कर रहे हैं और लाइफ के लिए जरूरी उतनी ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही है जितनी चाहिए। इसीलिए आमतौर पर नाजुक स्थिति में पहुंच गए मरीज को ventilator पर रखकर उसे ऑक्सीजन दी जाती है। दोस्तों, ventilator artificially ऑक्सीजन देने वाली एक मैकेनिकल मशीन होती है। इसको सांस लेने वाली मशीन भी कहते हैं। अगर आपके ब्रेन और ब्लड तक ऑक्सीजन का पहुंचना कम हो जाता है तो शरीर की हालत बिगड़ने लगती है, ऐसे में मौत भी हो जाती है। ऐसे situation में ऑक्सीजन को ब्रेन तक पहुंचाने का काम ventilator machine के द्वारा ही किया जाता है। दोस्तों, ventilator basically 2 तरीकों से आपके फेफड़ों में हवा पहुंचाता है। पहली आपके windpipe में डाली गई प्लास्टिक ट्यूब के माध्यम से, जिसे इनवेसिव वेंटिलेशन भी कहा जाता है, और दूसरा टाइट-फिटिंग फेस मास्क के माध्यम से, इसे नॉन-इनवेसिव वेंटिलेशन कहा जाता है। इनवेसिव वेंटिलेशन का use उन लोगों के लिए किया जाता है जिन्हें सांस लेने में सबसे ज्यादा support की जरूरत होती है। डॉक्टर आपके माउथ या नाक के रास्ते या आपकी गर्दन के सामने एक छोटा सा कट लगाकर ट्यूब को windpipe में डालते हैं। यदि आपको कुछ दिनों से अधिक समय तक ventilator पर रहने की आवश्यकता होती है तो ट्रेकियोस्टोमी की जाती है। इस प्रोसेस में एक ट्रेकियोस्टोमी ट्यूब को आपके वॉइस बॉक्स के नीचे windpipe में डाल दिया जाता है। किसी ऐसे प्रॉब्लम वाले व्यक्ति पर ट्रेकियोस्टोमी की जाती है जो हवा और ऑक्सीजन को फेफड़े तक पहुंचने से रोकती है। यह प्रोसेस इमरजेंसी के आधार पर की जा सकती है। दोस्तों, ट्रेकियोटोमी वाला व्यक्ति नाक और मुंह के बजाय ट्रेकियोस्टोमी ट्यूब यानी कि ट्रेच ट्यूब से सांस लेता है।
वहीं नॉन इनवेसिव वेंटिलेशन का इस्तेमाल तब किया जाता है जब आप होश में हो या खुद सांस ले पा रहे हो, लेकिन सांस लेने के लिए आपको मदद की जरूरत हो। यदि आप बेहोश या बहुत कमजोर हैं तो नॉन इनवेसिव वेंटिलेशन काम नहीं करता। ऐसा इसलिए क्योंकि आपकी टंग से गला बंद हो जाता है और मास्क से हवा नहीं निकल पाती। इनवेसिव और नॉन इनवेसिव वेंटिलेशन दोनों में डॉक्टर वेंटिलेटर को प्रोग्राम करते हैं ताकि आपको सही मात्रा में ऑक्सीजन दिया जा सके और सही इंटरवल पर सांस लेने में मदद की जा सके। वेंटिलेटर से इस बात का पता चल सकता है कि आप खुद सांस लेने में थोड़े बहुत सक्षम हो गए हैं और अब आपको सांस लेने में सिर्फ मदद की जरूरत है। जब मरीज वेंटिलेटर पर होता है तो वेंटिलेटर के साथ कुछ और इक्विपमेंट भी जोड़े जाते हैं जो मरीज के heart rate, blood pressure, oxygen level और ब्रीदिंग को लगातार मॉनिटर करते हैं। दोस्तों, वेंटिलेटर एक लाइफ सेविंग मशीन है। यह सिर्फ मरीज को सांस लेने में सहायता करती है। यह मरीज की बीमारी को ठीक नहीं करती, बल्कि यह मरीज की बीमारी के ठीक होने तक शरीर में ऑक्सीजन के लेवल को मेंटेन रखती है। जब मरीज की बीमारी ठीक हो जाती है या बीमारी का कारण ठीक हो जाता है तो डॉक्टर सारे लक्षण को देखते हुए वेंटिलेटर हटा देता है। वेंटिलेटर हटाने के प्रोसेस को वीनिंग कहते हैं। कुछ लोगों को वेंटिलेटर में कुछ सिर्फ घंटों के लिए रखा जाता है और स्थिति सुधरने के बाद हटा लिया जाता है। वहीं कुछ लोगों को कई दिनों तक वेंटिलेटर पर रखना पड़ता है, जबकि कई लोग कभी भी वेंटिलेटर से बाहर नहीं आ पाते। दोस्तों, चलिए अब ये जान लेते हैं कि किन मेडिकल कंडीशन में वेंटिलेटर लगाया जाता है। दोस्तों, जब भी हमारे लंग्स काम नहीं कर पाते तब डॉक्टर वेंटिलेटर लगाने का डिसीजन लेते हैं। इसके अलावा और भी कई कारण होते हैं जिसमें पेशेंट को वेंटिलेटर पर रखा जाता है, जैसे कि सिर में चोट या stroke, asthma, chronic obstructive pulmonary disease यानी कि सीओपीडी, दवाई का ओवरडोज, निमोनिया, सर्जरी के वक्त जिसमें मरीज को एनेस्थीसिया दिया जाता है, कार्डियक अरेस्ट या हार्ट फेल होने पर और अक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम में। इसके अलावा भी कई ऐसी बीमारी होती है जिसमें मरीज को वेंटिलेटर पर रखा जाता है और डॉक्टर सिम्टम्स के हिसाब से ये निर्णय लेता है। दोस्तों, आजकल एक ऐसी मशीन आती है जिसे हम हार्ट लंग मशीन कहते हैं, जो फेफड़ों और दिल दोनों का काम करती है। यह ज्यादातर उन मरीजों पर लगाई जाती है जो कोमा में होते हैं। दोस्तों, वेंटिलेटर से पेशेंट को कोई दर्द नहीं होता, लेकिन इसके कारण गले में पड़ी हुई ट्यूब के कारण मरीज को अनकंफर्टेबल महसूस होता है। मरीज ना बोल सकता है और ना ही कुछ खा सकता है। शुरू के कुछ दिन मरीज को बहुत ही अनकंफर्टेबल फील होता है क्योंकि उसका शरीर इस चेंजेस को अपोज करता है। पेशेंट को वेंटिलेटर में ज्यादा दिक्कत ना हो इसलिए डॉक्टर मरीज को pain killer medicine, muscle relaxant, sedative और सोने की दवाई देता है ताकि मरीज ज्यादा अनकंफर्टेबल महसूस ना करे। दोस्तों, एक क्वेश्चन जो सबसे ज्यादा पूछा जाता है और रिलेटिव इस बात को लेकर बहुत चिंतित रहते हैं कि क्या वेंटिलेटर पर जाने के बाद मरीज की मौत हो जाती है। अगर आंकड़ों की माने तो वेंटिलेटर पर जाने वाले 60% मरीजों की मौत हो जाती है। कोविड के दौरान कोविड के पेशेंट जो वेंटिलेटर पर गए थे उनमें मौत का परसेंटेज लगभग 90% है। दोस्तों, वेंटिलेटर सांस लेने की मशीन है जो आपके लंग्स को काम करने में मदद करती है। वे किसी हेल्थ प्रॉब्लम को क्योर या सॉल्व नहीं कर सकते, लेकिन जब आपका इलाज चल रहा हो या आप किसी इलनेस या हेल्थ कंडीशन से रिकवर हो रहे हो तो वे आपके सांस लेने का काम कर सकते हैं। आप कितने समय तक वेंटिलेटर पर है या इस बात पर डिपेंड करता है कि आपको कितने समय तक सांस लेने में मदद की जरूरत है या आपकी अंडरलाइंग कंडीशन का इलाज होने में कितना समय लगता है।
दोस्तों, वेंटिलेटर इन्फेक्शन या डिजीज का इलाज नहीं है और इसका यूज पेशेंट के लिए एक रिस्क फैक्टर भी है। वेंटिलेटर पर रहते हुए मरीज खांसने और अपने रेस्पिरेटरी ट्रैक से पॉसिबल इन्फेक्शियस एजेंट को साफ करने में असमर्थ होते हैं, जिससे कुछ पेशेंट में वेंटिलेटर रिलेटेड निमोनिया भी हो जाता है, जिसमें बैक्टीरिया लंग्स में एंटर कर जाते हैं। साथ ही साइनस इन्फेक्शन भी हो सकता है। इसके अलावा एक व्यक्ति जितने अधिक समय तक वेंटिलेटर पर रहेगा, रेस्पिरेटरी मसल एट्रोफी की मात्रा उतनी ही अधिक होगी। इससे पेशेंट के लिए खुद से सांस लेना मुश्किल हो जाता है। सीढ़ियां चढ़ने या यहाँ तक कि कम दूरी तक चलने जैसे एक्टिविटीज में भी प्रॉब्लम आ सकती है। इसीलिए आप, आपका डॉक्टर और आपका परिवार मिलकर यह डिसीजन ले सकते हैं कि वेंटिलेटर का उपयोग करना आपके और आपके हेल्थ के लिए बेस्ट है या नहीं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें।